नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel टारगेट विथ सुरेश बौद्ध में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बताएंगे आप सभी लोगों को जो बायोलॉजी प्रवक्ता का एग्जाम हुआ था 2018 में स्क्रीनिंग, तो उसका ये पेपर है दोस्तों। 25 क्वेश्चन हमने पिछली वीडियो में आपको बताया पार्ट फर्स्ट में, और आज है part-2, यानी कि पार्ट सेकंड में आज भी हमने 25 क्वेश्चन रखे गए हैं। तो आज हमारे साथ बने रहिए, आप 25 क्वेश्चन को कंप्लीट कराएंगे आपको, और इसके साथ साथ इनके आंसर भी आपको कंप्लीट बताएंगे। और ये वीडियो इसलिए पहले करा रहा हूँ ताकि जितने भी पशुधन प्रसार अधिकारी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनमें एक, उनको एक बेनिफिट मिल सके इस वीडियो के द्वारा, क्योंकि ये बायोलॉजी का ही पेपर है तो बायोलॉजी से काफ़ी क्वेश्चन क्या पता टपक जाए, तो ये आप लोगों के लिए बेनिफिट रहेगा। और साथ ही साथ जो प्रवक्ता की तैयारी कर रहे हैं और एलटी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये काफ़ी बेनिफिट रहेगा, ताकि उनको एक अनुमान लग सके कि पेपर किस टाइप में बनता है और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं आज के 25 क्वेश्चन की तरफ। तो 26 क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, जो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है 26 नंबर का, तो उसकी तरफ चलेंगे दोस्तों। तो 26 क्वेश्चन क्या देखेगा, पातक, पादप ऊतक संवर्धन तकनीक एक पुनः प्रवासित विधि है। तो देखो प्लांट टिश्यू जो कल्चर होता है एक तकनीक है, वो किसके द्वारा दोबारा डिफाइंड मेथड है, ठीक है। तो वो है दोस्तों इसका राइट आंसर था बी, बी यानी कि कायिक परिवर्तन, जिसको कहा, कहा जाता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी कहा जाता है, ठीक है। चलते हैं 27 के क्वेश्चन की तरफ। तो जो बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया द्वारा कृत्रिम रूप से उत्पादित पहला हार्मोन्स है, यानी कि जो आर्टिफिशियल रूप से पहला हार्मोन्स कौन सा उत्पादित है बैक्टीरिया के द्वारा, तो वो था दोस्तों ये आंसर, यानी कि इंसुलिन था। 28 की तरफ चलेंगे। 28 जीन शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, तो जिसका द्वारा जो प्रतिपादित किसके द्वारा, कॉइन किसके द्वारा किया गया जीन, तो है जॉनसन, यानी कि जॉनसन के द्वारा पहली बार प्रतिपादित किया गया जीन शब्द, ठीक है। 29 की तरफ चलेंगे दोस्तों। जैविक खेती किसके उपयोग के माध्यम से फसलों को उगाने की टेक्निक है। जैविक खेती यानी कि आप सभी लोग जानते हैं जैविक खेती किसके लिए है, जो जैविक खेती है तो वो है दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं हरी खाद में भी प्रयोग किया जाता है, जैविक उर्वरक, जैव उर्वरक भी इसमें क्या प्रयोग, जैव कीटनाशक का प्रयोग भी किया जाता है। तो इस राइट आंसर था दोस्तों डी, यानी कि उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी मतलब आप सभी लोग जान सकते हैं कि ऑर्गेनिक फार्मिंग में तीनों यूज होते हैं, ठीक है। नंबर 30 में चलेंगे। बीटी कॉटन में बीटी का पूरा नाम क्या है, बीटी कॉटन में लोग अभी सभी लोग जानते हैं, इसका जो राइट आंसर था दोस्तों बीटी कॉटन क्या है, सॉइल बॉर्न बैक्टीरिया, तो आप सभी लोग जानते हैं बैसिलस थुरिंजिएंसिस था, ठीक है। इसका राइट आंसर, आंसर बी था, ठीक। चल चलते हैं दोस्तों अब, तो दोस्तों चलते हैं 31 क्वेश्चन की तरफ। डीएनए प्राकृतिक प्रतिकृत के दौरान स्टैंडर्ड्स, स्टैंड्स यानी कि जिसको तनुगुच्छ भी कहा जाता है, किसके द्वारा अलग होती है। 31 देखा, during DNA replication the strands are separated by किसके द्वारा अलग होते हैं, तो जो इसका राइट आंसर था दोस्तों 31 का वो था सी, यानी कि सी के द्वारा डीएनए हेलिकेज के द्वारा अलग होता है। 32 की तरफ चलेंगे तो निम्न में से किस कुल में छत्रक पुष्कर पाया जाता है, तो 32 का जो राइट आंसर था दोस्तों वो था ए, यानी कि एपीएससी में छत्रक पुष्पक्रम यानी कि अम्बल इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता था एपीएससी फैमिली में, ठीक है, पाया जाता है एपीएससी फैमिली में। थर्टी थ्री क्वेश्चन की तरफ चलेंगे कि एस्टेरेसी कुल का विशिष्ट फल है, यानी कि जो एस्टेरेसी फैमिली है उसमें एक विशिष्ट फल कौन सा है, फ्रूट कौन सा है, तो जिसका राइट आंसर था थर्टी थ्री का दोस्तों वो था सी, यानी कि सिपसेला में विशिष्ट फल एस्टेरेसी कुल का है। चलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन कि वर्टिसिलास्टर पुष्पक्रम देखा गया है, वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस देखा गया, तो किसमें देखा गया दोस्तों? थर्टी फोर का जो राइट आंसर था वो था डी, यानी कि लेमियम भी, भी सिल्विया में भी और आसिमम में भी, यानी कि जिसका राइट आंसर था उपरोक्त में से सभी। थर्टी नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर, यानी कि पंखदार वर्तिकाग्र होता है, यानी कि जो आप सभी लोग जानते हैं पंखदार जो फीदर स्टेगमा होता है, जो फीदर लाइक स्टेगमा होता है वो किस में होता है दोस्तों? थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव का डी, यानी कि गेहूं में जो वीट होती है, वीट में क्या होता है, पंखदार वर्तिकाग्र पाया जाता है, स्टेगमा पाया जाता है, पंखदार स्टेगमा। थर्टी सिक्स की तरफ चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, तो द्विबीजपत्रिया पौधों में सबसे बड़ा कुल कौन सा है? द्विबीजपत्रिया जो होते हैं दोस्तों थर्टी सिक्स का है उसका आंसर था एस्टेरेसी, यानी कि ठीक है एस्टेरेसी कुल में क्या पाया जाता है, डाइकोटिलिडन प्लांट्स में एस्टेरेसी फैमिली में सबसे बड़ा कुल है, ठीक है। थर्टी सेवन की तरफ चलेंगे, नाल तंत्र किन फाइलम में पाया जाता है? थर्टी सेवन का राइट आंसर था दोस्तों जो नाल यानी कि canal system is found in the phylum, phylum, ठीक है। तो नाल तंत्र किसमें पाया जाता है? थर्टी सेवन का राइट आंसर दोस्तों बी, यानी कि पोरीफेरा संघ में क्या पाया जाता है, नाल तंत्र पाया जाता है, यानी कि कैनाल सिस्टम पाया जाता है पोरीफेरा, पोरीफेरा, ठीक है, संघ में। चलते हैं तो थर्टी एट की तरफ चलेंगे, कलाइयोना सिलेटा को सामान्यतः कहते हैं, कलाई कलाइओना सिलेटा को क्या कहा जाता है दोस्तों सामान्यतः? तो बोरिंग स्पंज है, इसका राइट आंसर था बोरिंग स्पंज कहा जाता है। थर्टी एट का बी आंसर सही था, ठीक है। चलते हैं थर्टी नाइन की क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। थर्टी नाइन क्वेश्चन देखा, पुस्त फुफस पाए जाते हैं, पुस्त फुफस पाए जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा पढ़ने में भी अजीब सा लग रहा है। तो थर्टी नाइन क्वेश्चन की तरफ जो इसका राइट आंसर था दोस्तों थर्टी नाइन का वो था दोस्तों हमारे थर्टी नाइन का ई, यानी कि बिच्छुओं में पाया जाता है, पुस्त फुसफस पाए जाते हैं, ठीक है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की चले चलेंगे, फोर्टी क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। फोर्टी क्वेश्चन देखिएगा, जो फोर्टी क्वेश्चन का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें सामाजिक जीवन पाया जाता है? इनमें से किसमें से सामाजिक जीवन पाया जाता है? जैसे इसमें जो राइट आंसर था दोस्तों फोर्टी का ई और बी, यानी कि समान पंखी जिसको आइसोपेटेरा में और हाइमेनोपेटेरा, ये दोनों ऑर्डर हैं, इसमें काले पंखी वाला और समान पंखी वाला, इन दोनों में क्या पाया जाता है, सामाजिक जीवन पाया जाता है। फोर्टी वन की तरफ चलेंगे दोस्तों, एस के हेलमिन्थिस होता है, एसके हेलमिन्थिस होता है दोस्तों 41, तो वो होता है 41 का जो राइट आंसर था दोस्तों वो है बी, यानी कि कूट गुहिया, जिसको स्यूडोसिलोमेट्स कहा जाता है, ठीक है। 42 की तरफ चलेंगे, जिम्नोफियोना का उदाहरण है, जिम्नोफियोना किसका उदाहरण है 42 का, तो वो है दोस्तों जिम्नोफियोना का इक्योथोफिस, इक्योथोफिस में किसका उदाहरण है इक्योथोफिस, वो है जिम्नोफियोना का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों, जिसका राइट आंसर था बी 42 का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। तो दोस्तों इस नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, स्पॉन्जिला पाया जाता है, तो जो स्पॉन्जिला किसमें पाया जाता है दोस्तों, वह है मीठे जल में पाया जाता है स्पॉन्जिला, स्पॉन्जिला मीठे जल में पाया जाता है, ठीक है। चलते हैं दोस्तों, इसको क्या कहा जाता है, फ्रेश वाटर भी कहा जाता है, ठीक है। कवक कोशिका भित्ति का सबसे साधारण घटक कौन सा है, जो कवक कोशिका होती है, ठीक है दोस्तों, फंगल सेल होती है, यानी कि जिसको फंगल सेल वाल होती है जो, वो किसमें सब सबसे उदाहरण घटक, सबसे साधारण घटक किसका है, तो वो है 44 का जो राइट आंसर था दोस्तों डी, यानी कि काइटिन। काइटिन क्या है इसमें जो फंगल जो सेल वाल, सेल वाल होती है उसका एक घटक है काइटिन, ठीक है। 45 की तरफ चलेंगे दोस्तों, शैवाल जो ना नील, नील हरित शैवाल से मिलते हैं ना हरित शैवाल से मिलते हैं, परंतु दोनों के कुछ गुण विद्यमान होते हैं, को रखा गया है, किस, किस गण में अंतर्गत रखा गया है, किस खंड में रखा गया दोस्तों, तो 45 का जो राइट आंसर था सी, ठीक है, सी इसका राइट आंसर था, प्रो क्लोरोफाइट खंड के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है दोस्तों। 46 की तरफ चलेंगे, स्पोरोजोआ पूर्ण रूप से होते हैं, स्पोरोजोआ 46 क्वेश्चन है, स्पोरोजोआ किसमें होते हैं, परजीवी जो पैरासाइट होते हैं दोस्तों, उसमें स्पोरोजोआ पूर्ण रूप से होते हैं 46 में, ठीक है। स्पोरोजोआ किसमें होते हैं, पैरासाइट में होते हैं। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन 47, निम्नलिखित में से कौन जंतु वर्ग मांसाहारी यानी कि कार्निवोरस में शामिल है, कौन से जंतु इसमें कार्निवोरस में शामिल है, तो 47 में आप सभी लोग जानते हैं चीर फाड़ करने वाले जितने भी होते हैं 47 में, तो इसके देखा भेड़िया, कुत्ता, सियार, ये सब किसमें आते हैं दोस्तों, जबकि इसमें किसमें आते हैं, कार्निवोरस में आते हैं, ठीक है। 48 की तरफ चलेंगे दोस्तों, यदि सर्प का सिर ढाल यानी कि जो शील्ड से ढका हो और अधर ढाल संपूर्ण तुंद को ढकती हो तो सर्प होगा, क्या होगा सर्प, यानी कि यदि सर्प का ये जो कोई स्नेक है, सिर उसका ढाल शील्ड जिसको कहा जाता है से ढका और अधर ढाल संपूर्ण तंदु से ढकती हो तो सर्प होगा, कौन सा सर्प होगा, 48 का उसका बी यानी कि वो विषैला होगा, पॉइजनस होगा। 49 की तरफ चलेंगे दोस्तों, पादप जीवाश्म के अध्ययन को कहते हैं, जो प्लांट जीवाश्म होते हैं दोस्तों, for study of plant fossils is called as, जो प्लांट जीवाश्म होंगे उसको क्या कहा जाएगा 49 का, तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर था 49 का, ठीक है, वो सी आंसर सही था, पादप जीवाश्म विज्ञान यानी कि फाइटो पैलेंटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है।
आज का जो अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, पचासवां नंबर का क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है, अनावर्ती बीज के दारू यानी कि जिसको जाइलम में अनुपस्थित होता है, ठीक है, जो जिम्नोस्पर्म होते हैं, ठीक है, उसके जाइलम में उपस्थित होते हैं, जाइलम में अनुपस्थित होता है, कौन सा ऐसा होता है जो अनुपस्थित हो, जो नहीं मिलता है, तो वो कौन सा होता है? पचासवां राइट आंसर था दोस्तों, वो है डी, डी नंबर, यानी कि वाहिनी वेसिल्स नहीं पाई जाती है, अनावर्त बीजी जाइलम में अनुपस्थित होता है, वो है वाहिका, जिसको वाहिका वेसल्स कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ये आज के पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। जल्दी हम इसका ट्वेंटी पार्ट थर्ड लेकर आएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट जरूर करिएगा, और हमारा काम आपको कैसा लगता है, अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा, ठीक है, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अधिक से अधिक चैनल को शेयर करिएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे आपको, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।